Hello and welcome back to Competition Community. आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC, CGL एंड CHSL का प्रोग्राम, और इस प्रोग्राम में अभी हम देखें तो यहाँ पर अप्रैल का महीना चल रहा है। अप्रैल के महीने में आपको बताया गया था प्रैक्टिस सेशन आपके साथ डिस्कस कराया जाएगा। दो प्रैक्टिस सेशन हो चुके हैं, दोनों के दोनों मॉडल पेपर थे cgl के। अब इस वीडियो में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं तो आपकी स्क्रीन में है CHSL का मॉडल पेपर। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था कि हम दो सेट जो है cgl का डिस्कस करेंगे, दो सेट CHSL का डिस्कस करेंगे। ये SSC CHSL 2020 के टीयर 1 का डायरेक्ट एक शिफ्ट का 25 सवाल है, ठीक है। कौन से शिफ्ट का? तो यहां पर 13 अप्रैल डेट भी आपको यहां मेंशन्ड है, चार तेरह चार, ठीक है। और साथ में शाम वाला शिफ्ट है 3 बजे से 4 बजे वाला शिफ्ट, ठीक है। तो अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ फ्री ऑफ कॉस्ट आपका प्रिपरेशन हो रहा है, ठीक है। इसका फायदा आप उठा सकते हैं केवल आप हमारे साथ जुड़कर, ठीक है। अब मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूं, लेकिन आप इस बात को समझिए कि आ-, आपके एग्जाम में जो है आपको क्या सीखना है। आपको सीखना है कि 100 सवाल को 60 मिनट में सॉल्व करना। तो यहां जितने भी questions मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ, क्योंकि सारे सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, तो अगर पूरा का पूरा सिलेबस की वीडियोस आप देखे हैं तो एक बार यहां पर जब मैं क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूं उस क्वेश्चन को खुद से एक बार प्रैक्टिस करिए, फिर देखिए हम किस तरीके से सॉल्व कर रहे हैं। देखिए एग्जाम में जब हम जाते हैं, एग्जामिनेशन हॉल में जब हम जाते हैं, तो कई बच्चे बाहर निकल के मुझे बोलते हैं एग्जाम के बाद कि सर टाइम कम पड़ गया। देखिए यही तो सीखना है हमें कि टाइम उस, उसी टाइम में कैसे हम इसको स्कोर करें, कि मैक्सिमम स्कोर जो है उसी टाइम के अंदर हम कैसे करें, एक घंटे के अंदर। क्योंकि देखिए एक घंटे के अलावा अगर आपको 2 घंटा दे दिया जाए, 3 घंटा दे दिया जाए, तो आप तो पूरे के पूरे पेपर को सॉल्व आराम से कर लेंगे, क्योंकि बेसिक तरीका बहुत लोगों को आता है, ठीक है। तो यहां पर आपको यही चीज सीखना है, इस प्रैक्टिस सेशन के जरिए ही आप उस चीजों को सीखेंगे कि एग्जाम में हमारा अप्रोच कैसा होना चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ बेसिक से भी बताऊंगा और साथ में हम जो तरीका हम सीख रहे थे वो भी बताऊंगा, और किस तरीके से हमें एग्जाम में फटाफट कैलकुलेशन करना है। एक बार देखिए कि हमने किस तरीके से सॉल्व किया है और इसी अप्रोच को आपको फॉलो करना है एग्जाम में। चलिए अब मैं स्टार्ट करता हूं आज के इस वीडियो सेशन को। A man buys 400 oranges for 2000 rupees. How many oranges can he purchase for 260 rupees so that he gets a profit of 30%? देखिए यहां पर बोला गया है कि पहले तो वो 400 ऑरेंज खरीदता है इतने दाम पर, और 260 रुपए पर कितने ऑरेंज बेचने चाहिए ताकि उसे 30% का प्रॉफिट हो। तो सबसे पहली बात, 260 रुपए में अगर आप यहां पर ऑरेंज बेच रहे हैं, संतरे बेच रहे हैं, तो पहले आपको यह तो पता होना चाहिए ना कि एक संतरे का दाम क्या होगा। तो उसके लिए आपको पहले यहां पर 400 से अगर मैं इसको बांटूं तो समझ में आएगा कि क्रय मूल्य क्या है। 2000 डिवाइडेड बाय अगर मैं 400 करूं, ठीक, तो बन जाएगा पांच रुपया। ये पांच रुपए क्या है, कॉस्ट प्राइस है। बात समझ में आ रही है, कॉस्ट प्राइस है। इसमें आप 30% बढ़ाएंगे तो इसमें मैं 30% बढ़ा देता हूं तो वन तेरह बटे दस हो जाएगा, एक सौ तीस बटा सौ। ये अब क्रय मूल्य नहीं है, ये विक्रय मूल्य है। ये क्या है, सेलिंग प्राइस है। और ये सेलिंग प्राइस किसका है, तो एक ऑरेंज का है। ऐसे कितने ऑरेंज आप बेचेंगे, सपोज एन ऑरेंज आपने बेचा, कितने पर बेचना है, तो 260 रुपए पर बेचना है। बात समझ में आई? एक एक ऑरेंज का दाम आपने पांच मल्टीप्लाइड बाय एक सौ तीस बटा सौ निकाला, ये एक एक ऑरेंज का दाम है, मल्टीप्लाइड बाय जितने ऑरेंज आप बेच रहे हैं बराबर टोटल 260 का होना चाहिए, क्योंकि सवाल यही पूछा है कि 260 में आप कितने ऑरेंज बेचेंगे। बात समझ में आई? तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है, कुछ भी आपको एग्जामिनर को दिखाना नहीं है, हालांकि सारी चीजें आपके माइंड में समझ में आनी चाहिए जो बातें मैंने अभी बताई आपको, ठीक है। 130 से इसको काटोगे दो बार कटेगा, 5 से इसको काटोगे तो 20 बार, ठीक। एन जो है ये 20 वहां पे जाएगा तो 40 आ जाएगा, तो 40 ऑरेंजेस इसका सवाल का सही उत्तर है, ठीक है। A is the correct answer for this question. चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां पर आपको दिया है फोर पी बराबर सिक्स क्यू बराबर एन नाइन आर, तो आपको बताना है P is to Q is to R का रेशियो। देखिए सिंपल है भाई, यहां पर देखते साथ समझ में आता है। अगर मैं केवल इस दोनों रेशियो को देखूं तो यहां पर आंसर निकल जाएगा। ये 6 को इधर आना चाहिए, 4 को इधर आना चाहिए, यानी पी बाय सिक्स, इसको अगर मैं काट दूं तो टू इज टू थ्री है, मतलब यहां थ्री आएगा is equal to Q by two होगा। तो तीन अनुपात दो केवल एक ही ऑप्शन में दिख रहा है, ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। बस ऐसे ही आपको एग्जाम में सॉल्व करना है फटाफट, पूरा का पूरा सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है। पूरा अगर सॉल्व करना चाहते हैं तो मैं वो, वो भी बता देता हूं बेसिक से कैसे होगा। फोर पी बराबर six Q is equal to nine R है, ठीक। तो यहां पर मैंने आपको बता के रखा है कि कभी भी कोई चीज रेशियो में होता है तो उसके डिनोमिनेटर में रहता है, उसके मल्टीप्लीकेशन में नहीं होता। तो यहां पर इसके नीचे आना चाहिए था, तो 4 यहां पर जो है ये गलत है। तो आपको क्या करना होगा ऐसे कंडीशन में, दो तरीके मैंने आपको बताया, या तो आप इसके व्युत्क्रम को ले लीजिए, वो उसका रेशियो होता है, यानी व्युत्क्रम का मतलब one by four is to one by six is to one by nine, ये इसका रेशियो हो गया। या आप इसमें एलसीएम जो है 4 6 9 का उसको डिवाइड कर लीजिए, thirty six, thirty six, thirty six. यहां पर भी अगला स्टेप यही होगा कि आपको 4 6 9 का एलसीएम लेकर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, दोनों में उत्तर सेम आता है, ठीक है। चलिए तो बताइए भाई कितना आ गया वैल्यू। इसको अगर कट कर लेते हैं हम लोग, 4 से कट करोगे तो 9, 6 से कट करोगे तो 6, 9 से कट करोगे तो 4, तो 9 अनुपात 6 अनुपात 4 बी जो है सवाल का सही उत्तर है। बट उसकी कोई आवश्यकता नहीं है, फटाफट कैसे कैलकुलेशन करना है। देखा कि स्टार्टिंग का 2 जो है वो केवल एक ही में सेट है, थ्री टू टू, और कहीं पर थ्री टू टू आ रहा है क्या? या 15 13 है, नहीं है, 16 और 36 में भी नहीं है, ना यहाँ पर 4 और 6 में है, तो सारे के सारे जो है गलत है, केवल बी ऑप्शन जो है ये सही होगा। क्लियर है? चलिए इस तरह का भरपूर क्वेश्चन हमने रेशियो प्रोपोर्शन के पहले वीडियो में डिस्कस किया था। देखिए एवरेज का सवाल है, ये एवरेज का सवाल थोड़ा सा यहाँ पर कैलकुलेटिव बनाया गया है। तो मैंने आपको बताया था एवरेज जो है वो आसान होता है या थोड़ा सा कैलकुलेटिव होता है। तो ये सवाल जो है थोड़ा सा कैलकुलेटिव, बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन कैलकुलेशन है तो ऐसे क्वेश्चन में तुरंत आपको स्टार्ट हो जाना है। देखिए यहां पर क्या दिया हुआ है, average of the numbers A B C D is this much, तो चार संख्याओं का एवरेज है। Also the average of number A plus B is, eight, B plus C is five, C plus D is four, और बोल रहा है रिस्पेक्टिवली, ठीक है, और ई का वैल्यू इतना है, then what is the average of D and E. तो आपको डी और ई का एवरेज निकालना है। तो कुछ यहाँ पर आपको डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक नहीं है, तो एवरेज का जो फॉर्मूला है उसको आपको यूज करना है कि एवरेज बराबर होता है सम डिवाइडेड बाय नंबर, या आप लिख सकते हैं सम बराबर होता है एवरेज मल्टीप्लाइड बाय नंबर, दोनों सही है। तो ऐसे कंडीशन में अगर मैं सम देखूं पहले के चार नंबर का ए बी सी डी का, तो A plus B plus C plus D divided by चार जो है वो इसके बराबर होगा। तो मैं चार को दूसरी तरफ भेज दूं तो चार इसमें मल्टीप्लाई होगा कि सम बराबर है एवरेज मल्टीप्लाइड बाय नंबर, तो ये बन जाएगा एट डी, ठीक है, एट डी प्लस सिक्सटीन। अगर इस डी को दूसरे तरफ भेज दें तो ये A plus B plus C का वैल्यू दे देगा कि A plus B plus C का वैल्यू होता है seven D plus sixteen. Clear. अब ए बी का एवरेज है एट, तो ए प्लस बी कितना सिक्सटीन हो गया, साथ में बी प्लस सी का वैल्यू कितना तो फाइव, एवरेज था तो यहां पर दस आ जाएगा multiplied by two. C plus D का एवरेज है इतना, तो सी प्लस डी जो है ये हो जाएगा आठ, ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया। अब E is equal to A plus B plus D दिया है, तो ई का वैल्यू दिया है आपको A plus D plus one. अब आप सोचिए कि सॉल्व करें तो कैसे करें। हमारे पास जो वैल्यू हमें चाहिए वो क्या चाहिए, हमें चाहिए डी और ई का वैल्यू। तो इतने सारे जो इक्वेशंस है फटाफट सोचिए कि क्या होगा। देखिए मेरे पास यहाँ पर ए प्लस बी है, यहाँ पर सी प्लस डी है, और मेरे पास यहाँ A plus B plus C का वैल्यू डी के टर्म्स में है। तो मैं क्या करूंगा, ये पहला वाला जो इक्वेशन हम यहाँ पर लिखे हैं और ये जो दूसरा ये वाला इक्वेशन, इस इक्वेशंस को मैं जोड़ दूंगा, इन दोनों इक्वेशंस को जोड़ने देंगे। तो जोड़ने से क्या होगा कि यहां से आपको एक रिलेशन मिल जाएगा दोनों में, और इसके तहत आप सॉल्व कर सकते हैं। A plus B plus C का वैल्यू क्या है, seventy seven D plus sixteen है, और यहां पर अगर आप इसको जोड़ेंगे तो A plus B plus C के जगह मैं सेवन डी प्लस सिक्सटीन लिख सकता हूं, और ये वाला डी एक एक्स्ट्रा आ जाएगा प्लस का डी। राइट हैंड साइड की बात करूं तो यहां पर सोलह है, यहां पर आठ है, दोनों को जोड़ने पर कितना आ रहा है तो चौबीस आ रहा है। मतलब देखिए ये सात डी प्लस डी जो है आठ डी बन गया, जो कि सोलह को वहां भेजने पर आठ के बराबर है, मतलब डी का वैल्यू है एक। अगर डी का वैल्यू वन है तो यहां वन डालोगे तो सी का वैल्यू कितना आएगा, सी का वैल्यू आ जाएगा भाई यहां वन माइनस होगा सात आएगा। अगर सी का वैल्यू सात है तो यहां पर डालोगे तो सात यहां पर आएगा तो बी का वैल्यू आ जाएगा तीन। अगर बी का वैल्यू तीन है, अगर बी का वैल्यू तीन है, इस तीन को उठा के यहां डालोगे तो ए का वैल्यू आ जाएगा, ठीक है, ए का वैल्यू आ जाएगा यहां पर तेरह। अब आपके पास ए का वैल्यू है तेरह, डी का वैल्यू है आपके पास एक, तेरह और एक यहां डालोगे तो यहां चौदह प्लस एक यानी पंद्रह हो गया। तो ई का वैल्यू है पंद्रह, डी का वैल्यू है एक, पंद्रह प्लस एक का औसत निकालोगे तो पंद्रह प्लस एक डिवाइडेड बाय दो कितना होता है, आठ होता है, तो बीस सवाल का सही उत्तर। तो ऐसा नहीं है कि सारे क्वेश्चन जो है बेसिक या शॉर्ट ट्रिक से होते हैं, कुछ सवाल ऐसे होते हैं जिसको देखते साथ आपको तुरंत सॉल्व करने लग जाना है और फटाफट आपको कैलकुलेशन करना है, ऐसे भी क्वेश्चंस होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर डेटा इंटरप्रिटेशन के ऊपर। तो पिछले दो वीडियोस में भी मैंने आपको बताया कि SSC ने पैटर्न में चेंज यानी बदलाव कुछ इस प्रकार किया है कि आपको एक डीआई का एक सवाल देता है, तो पूरे के पूरे डीआई में आपको एक ही सवाल यहाँ पर दिया हुआ है। देखिए, the pie chart represent percentage wise distribution of 300 students for class 10th in the school for 6 different sections A B C D E F. तो ये 10वीं कक्षा में 300 बच्चे हैं जिसका डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर परसेंटेज वाइज दिया हुआ है ए से लेकर एफ में। साथ में यहाँ नंबर ऑफ बॉयज की संख्या दी है कि 36, 26, 34, 28, ई का खाली है, मिसिंग डेटा है, और एफ का 20 है। सवाल क्या दिया है, ठीक है, यहां पर सवाल ये पूछ रहा है आपसे the difference between the central angle of sectors corresponding to A and F. तो ये देखिए, इसमें अब सवाल इतना आसान दे दिया, इतने सारी चीजों में बोल रहा है कि ए और एफ के सेंट्रल एंगल में डिफरेंस क्या बताइए। तो बताइए भाई, ए कहाँ है, ए यहां पर 20% है और एफ कहाँ है, तो एफ यहां पर 12% है। तो ए और एफ का डिफरेंस आपको निकालने को कह रहा है। तो पहले परसेंट में बताइए क्या डिफरेंस है, तो 8 परसेंटेज है। और 8 परसेंटेज किसका, 8 परसेंटेज किसका, क्योंकि आपको यहां डिग्री मान का वैल्यू निकालना है, तो टोटल तो कितना होता है, टोटल 360 डिग्री होता है। तो आपको 8% किसका निकालना है, 360 का निकालना है, और कुछ नहीं करना है यहाँ पे, ठीक है। तो एक डेसिमल यानी 8 जो है यहाँ पर दो डेसिमल को हटाने चले जाएगा, तो यहाँ यानी कि दो डेसिमल लगा देगा यहाँ पर, तो 8 से इसको मल्टीप्लाई करेंगे, बताइए कितना आएगा, 48, 24 प्लस 4 करोगे तो 28 आएगा। तो 28.8 जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। 28.8 मतलब जो डी है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। How many isosceles triangle with integer sides are possible such that the sum of the two sides is 16 centimeters? बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन। ट्रायंगल्स के वीडियो में ज्योमेट्री में मैंने आपको एक बात बता के रखा है, उसी बात के तहत यहां पर जो है प्रॉपर्टी लगेगी, उसी प्रॉपर्टी के तहत इस सवाल को आप सॉल्व कर सकते हैं। समझिएगा, यहां पर एक आइसोसेलेस ट्रायंगल आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल सम द्विबाहु त्रिभुज जो है, इसकी मैं बात करूं तो सम द्विबाहु त्रिभुज में क्या होता है कि दो साइड्स इक्वल होते हैं। एक साइड अगर ये वाला x है तो दूसरा साइड ये वाला भी x होगा, ठीक, और तीसरा साइड एक y मान लेते हैं। तो यहां पर आपको समझना यह है कि दो साइड जो है उसका सम है 16, दो साइड का सम है 16, और आपको बताना है कि ऐसे कितनी त्रिभुज संभव है। तो सबसे पहली बात आप समझना है, यहां पर दो तरीके हो सकते हैं, या तो इन दोनों का सम 16 हो, x प्लस x 16 हो, मतलब 2x बराबर 16 होना चाहिए। दूसरा कंडीशन क्या होगा कि एक x प्लस y यानी कि एक इक्वल साइड प्लस दूसरा अनइक्वल साइड का वैल्यू जो है ये 16 हो। यही दो कंडीशन पॉसिबल है। तो ऐसे कंडीशन में जब x प्लस x जो है ये किसके बराबर हो गया, 8 के बराबर हो गया, तो हमको ये समझ में आता है कि दो साइड एक 8 है, दूसरा 8 है, तीसरा यहां पर y है, ठीक।
यहां पर हमको ज्यादा समझ में नहीं आता, लेकिन समझ में ये आता है कि तीसरा साइड x ही होगा और ये जो x है ये x प्लस वाई से छोटा होता है, करेक्ट। तो यहां पर जो बातें हैं, y जो होगा आठ प्लस आठ यानी सोलह से छोटा होगा और आठ माइनस आठ मतलब जीरो से बड़ा होगा, ठीक है। अब यहां पर अगर बातें करें तो x जो है ये y, x प्लस वाई से तो छोटा होगा तीसरा साइड, लेकिन x माइनस वाई से बड़ा होगा। तो ये वाली प्रॉपर्टी जो हमने देख के रखी है उसी के तहत ये सॉल्व होगा कि तीसरी जो भुजा होती है वो हमेशा बाकी दोनों के सम से छोटा होता है, तो आठ प्लस आठ यानी सोलह से छोटा होगा, लेकिन उसके डिफरेंस से बड़ा होता है यानी जीरो से बड़ा होता है। तो ऐसे कंडीशन में बताइए, यहां पर तो पंद्रह ट्रायंगल निकल जाएंगे, फिफ्टीन ट्रायंगल्स, ठीक है, क्योंकि एक से लेकर पंद्रह तक कुछ भी संभव है y का वैल्यू, तो यहां पर पंद्रह ट्रायंगल्स इधर से ही निकल गए, ठीक, फिफ्टीन ट्रायंगल्स। अब यहां से कितने ट्रायंगल निकलेंगे, अगर आप पंद्रह को मार्क कर दें तो आंसर गलत होगा, ठीक है। तो ये मैं आपको बता देता हूं यहां कि पंद्रह इसका उत्तर नहीं है। सपोज करिए कि अब यहां से मैं वैल्यूज देखना चालू करता हूं, सपोज करिए सिक्सटीन यहां पर वैल्यू है, ठीक है। अब इसका क्या क्या वैल्यूज पॉसिबल हो सकता है, अगर मैं इसका वैल्यू वन और फिफ्टीन करूं, ये सबसे पहले छोटा वैल्यू अगर हम देख लें तो क्या ये पॉसिबल है, क्योंकि देखिए अगर मैं यहाँ वन डालता हूं, ठीक है, और वन माइनस फिफ्टीन कितना हो गया, फोर्टीन हो गया, तो इसके डिफरेंस से तो बड़ा है नहीं है ये, तो ऐसे में चीजें सॉल्व नहीं हो रही। तो मैं क्या करूंगा, रिवर्स कर लेता हूं, यानी y को वन और x को पंद्रह मान लेते हैं। ऐसे कंडीशन में ये पंद्रह हो गया और ये चौदह हो गया, एक ट्रायंगल पॉसिबल है ऐसे में, ठीक। जब y का वैल्यू वन है तो एक ट्रायंगल पॉसिबल है। अगर मैं y का वैल्यू टू करूं तो इसका वैल्यू जो है ये बन जाएगा फोर्टीन, तो ऐसे कंडीशन में इन दोनों का जो डिफरेंस है बारह है और यहाँ जो वैल्यू है सोलह है और x का वैल्यू कितना है फोर्टीन है, संभव है, ये भी संभव है, ठीक है। अगर मैं y का वैल्यू थ्री डाल दूं तो y का वैल्यू थ्री लेने पर इसका वैल्यू जो है तेरह हो जाएगा, थर्टीन हो जाएगा। तो ऐसे कंडीशन में थर्टीन, तेरह तीन का डिफरेंस है दस, ये भी पॉसिबल है, यहां पर सिक्सटीन, तो ये वाला ट्रायंगल भी पॉसिबल है। अगला क्या पॉसिबल हो सकता है कि y का वैल्यू अगर हम चार ले लें तो चार लेने पर इसका वैल्यू बारह होगा, बारह चार का डिफरेंस आठ होता है और x का वैल्यू हमने यहाँ बारह लिया हुआ है, बिल्कुल पॉसिबल है, ये ट्रायंगल भी पॉसिबल है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर y का वैल्यू पांच ले लूं तो इसका वैल्यू ग्यारह आएगा, इन दोनों का डिफरेंस जो है, इन दोनों का डिफरेंस छह है, यहाँ पर जो वैल्यू आया ग्यारह आया, ठीक है, और ग्यारह के साथ ही यहाँ पर सोलह आ रहा है, तो ये भी पॉसिबल है ट्रायंगल। नेक्स्ट यहाँ पर अगर मैं y का वैल्यू डाल दूं, पांच के बाद अगर मैं छह डाल दूं, ठीक है, छह डालते साथ क्या होगा कि इसका वैल्यू दस बनेगा, दोनों का डिफरेंस जो आ रहा है वो चार का डिफरेंस आ रहा है, ठीक, और चार के साथ इसका वैल्यू x का वैल्यू जो है दस है और ये जो है सोलह है, ये ट्रायंगल भी पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है, ठीक। इसके बाद अगर मैं इसका वैल्यू सेवन ले लूं तो ये नाइन होगा, नाइन और सेवन का डिफरेंस होता है टू, और इस कंडीशन में यहां पर सात आ रहा है और ये सिक्सटीन, ये भी पॉसिबल है। अगर मैं इसका वैल्यू ले लूं आगे, इसके बाद अगर हम इसका वैल्यू क्या ले लें, नाइन के बाद यहाँ से अगर मैं इसका वैल्यू ले लूं आठ, ठीक है, सेवन के बाद एट ले ले, एट के बाद अगर एट लोगे तो इसका वैल्यू भी एट होगा। अब देखिए ये थोड़ा सा डबल काउंट हो गया क्योंकि यहाँ पर भी ये काउंट हो चुका है, ठीक। इसके ऊपर अगर मैं जाऊंगा तो इसका वैल्यू जो है, इसका वैल्यू यहां पर अब आएगा नाइन और नाइन लेने पर इसका वैल्यू सेवन आएगा। तो यहां से रिवर्स कैलकुलेट होना चालू हो जाएगा, क्योंकि अगर यहां पर नाइन हम ले रहे हैं, इसका डिफरेंस जो है टू का है और एक साइड जो है वो नाइन है, इसका वैल्यू सिक्सटीन है, ठीक, ये भी पॉसिबल है। एक और ट्रायंगल अगर मैं देखूं यहां पर कि इसका वैल्यू अगर मैं ले लूं टेन, इसका वैल्यू अगर मैं ले लूं टेन तो ये छह बनेगा। दोनों का डिफरेंस कितने का आ रहा है, तो आप कहेंगे दोनों का डिफरेंस आ रहा है सर चार का, और x जो है टेन है और इससे बड़ा वैल्यू जो है सिक्सटीन है, ये भी पॉसिबल ट्रायंगल है। इसके बाद अगर मैं इसका वैल्यू ले लूं ग्यारह, तो x का वैल्यू जो है, x का वैल्यू यहां पर आ जाएगा पांच। अब दोनों का डिफरेंस जो है, है छह और इसका वैल्यू है पांच और इसका वैल्यू है सिक्सटीन। तो यहां पर अब ये ट्रायंगल पॉसिबल नहीं है, डिफरेंस से बड़ा होना चाहिए, मतलब ये वाला ट्रायंगल जो है ये पॉसिबल नहीं है। तो यहां पर अगर आप देखें तो जो वैल्यूज पॉसिबल है वो क्या क्या है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ ट्रायंगल्स यहां पॉसिबल है, पंद्रह ट्रायंगल्स यहां पे पॉसिबल है। पहले जो हमने निकाल के रखा था तो पंद्रह प्लस नौ करोगे कितना आ जाएगा, तो चौबीस ट्रायंगल्स पॉसिबल है, ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो ये है सवाल का उत्तर। थोड़ा सा कैलकुलेटिव क्वेश्चन यहां पर दिया हुआ है, तो इस तरीके के प्रश्न को आपको सेकंड अटेम्प्ट में सॉल्व करना है, तुरंत सॉल्व नहीं करना है। और घबराइएगा नहीं कि इस तरीके का प्रश्न आ गया एग्जाम में तो आपको घबराना नहीं है। पेपर अगर डिफिकल्ट आया तो 116, 120 नंबर पे भी सिलेक्शन होता है, लेकिन पेपर इजी आया तो कई बार 140, 145 नंबर लाने पर भी सिलेक्शन नहीं होता है, ठीक है। तो इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपके स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ। देखिए ये जो प्रश्न आपको दिया हुआ है A square plus B square plus C square plus एक सौ सत्तर और two into eight A plus five B plus nine C. एक बार बस ये चेक करिए कि आठ का स्क्वायर जो है सिक्सटी फोर होता है, पांच का स्क्वायर पच्चीस होता है, नौ का स्क्वायर होता है एटी वन। तीनों को जोड़ने पर क्या एक सौ सत्तर आ रहा है, ये बन जाएगा जीरो एक, ठीक है। ये बन गया आपका आठ प्लस आठ सोलह प्लस एक सत्रह, मतलब एक सौ सत्तर बन रहा है। तो ये हमारा जो है शॉर्ट ट्रिक वाले फॉर्मेट में आ गया। डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक लगाएंगे कि ए का वैल्यू क्या है, तो यहां पर आठ है ए का वैल्यू, ठीक। बी का वैल्यू क्या है, तो इसके सामने जो कोएफिशिएंट है पांच, यही वैल्यू आएगा। सी का वैल्यू क्या है, तो यहां पर माइनस नाइन आएगा सी का वैल्यू। सिंपल, डायरेक्टली आपको यहां पर डालना है वैल्यू, ये बन जाएगा थर्टी टू प्लस चालीस और minus of minus plus nine हो जाएगा, तो फोर्टी नाइन प्लस थर्टी टू जो है एटी वन होता है, एटी वन का जो स्क्वायर रूट है ये वैल्यू आपको नाइन दे देगा, ठीक है। तो ए जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है what is the value of angle theta. अब देखिए थोड़ा सा स्मार्टली आप चीजों को देखिएगा, मैंने आपको कई बार बताया, एक बार फिर से बताऊंगा। ये जो रूट थ्री है रैशनल नंबर है, इररेशनल नंबर, और इररेशनल नंबर को सॉल्व करने के लिए आपको यहां से कुछ ऐसी वैल्यू लेनी होगी जो यहां पर इसको पूरी तरह से काटे।
तो मेरे दिमाग में दो ही नंबर चलते हैं, एक तो 30 डिग्री और 60 डिग्री। अगर मैं यहाँ पर 60 डिग्री डालूं, 60 डिग्री डालने पर ये कॉस जो है हाफ होता है, तो two into one by four होगा इसका वैल्यू, ठीक है, प्लस चार इंटू इसका value root three by two है, तो रूट थ्री बाई टू से इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, अंदर रूट थ्री बाई टू यहाँ भी मल्टीप्लाई होगा, इसमें भी मल्टीप्लाई होगा, रूट थ्री बाई टू हो गया। इसमें मल्टीप्लाई करने पर मैं क्या चेक कर रहा हूँ, theta is equal to sixty degree, ठीक, sine sixty root three by two होता है, इससे मल्टीप्लाई होगा तो थ्री बाई टू आएगा, करेक्ट। माइनस यहाँ पर अगर ब्रैकेट ओपन करें तो two minus two root three है, तो मुझे यहाँ से two minus two root three चाहिए। अगर इसको काट दिया तो जाए तो हाफ है, half plus three by two, four by two होता है, मतलब टू आ गया वैल्यू, प्लस इसको अगर देखें तो टू रूट थ्री आ रहा है, तो एक्चुअली ये टू और माइनस टू कट जाएगा, two root three two root three cut जाएगा, वैल्यू जीरो आ रहा है, theta is equal to sixty degree पर। पूरा सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है, जब हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज है उसका यूज करना सीखिए, तुरंत आपका क्वेश्चन जो है सॉल्व हो जाता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर दिया है, a person moved place A from place A for place B at 2 PM at a speed of 4.5 kilometre per hour, stayed at B for 1.5 hours and returned to the place A at the speed of 6 kilometer per hour. He came back to the place A at 7 PM. What is the distance between A and B? देखिए इस सवाल को मैं दो तरीके से आपको सॉल्व करना सिखाऊंगा। पहले तो ये फॉर्मूला हम सभी को पता है कि टाइम बराबर होता है distance divided by speed, correct. इस फॉर्मूले से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। जाने का टाइम प्लस आने का टाइम जो है साढ़े तीन घंटा होगा, क्योंकि देखिए आप ए से निकले और आप गए बी, और आप बी में रुके कितने देर, एक डेढ़ घंटा आप यहां पर रुके, ठीक। तो ट्रैवल टाइम कितना हुआ, देखिए आप ए से कितने बजे निकले थे, ए से निकले थे दोपहर के दो बजे, और वापस कितने बजे पहुंचे तो शाम के सात बजे। दोनों में अंतर कितना हुआ तो पांच घंटे का। लेकिन इस पांच घंटे में यहां पर आराम भी तो किए डेढ़ घंटा, मतलब जाने का समय और आने का समय जो है वो कितना होगा, पांच घंटे माइनस का डेढ़ घंटे, मतलब जाने का टाइम, टाइम जो ए से बी लगा प्लस टाइम जो बी से ए आने में लगा वो कितना लगा, तो साढ़े तीन घंटे लगे, थ्री पॉइंट फाइव आवर्स, ठीक है, क्योंकि पांच घंटे टोटल टाइम था जिसमें से डेढ़ घंटे आप यहां पर बैठे थे। अब आगे बढ़ते हैं, इसके बाद वापस आने और जाने का टाइम कितना है, टाइम बराबर डिस्टेंस बाय स्पीड होता है, तो इस डिस्टेंस को डी मान लेते हैं, यही आपको निकालने को बोला गया। जाने का स्पीड साढ़े चार, आने का स्पीड छह, तो यहां जाने के स्पीड की बात करें तो डी डिवाइडेड बाय कितना फोर पॉइंट फाइव होगा, आने के स्पीड की बात करें, टाइम की बात करें तो डी डिवाइडेड बाय सिक्स होगा, ठीक, इज इक्वल टू थ्री पॉइंट फाइव दिया हुआ है। तो दोनों का एलसीएम लेंगे आप, एलसीएम लेने पर कितना आएगा, नीचे अट्ठारह आ जाएगा, अट्ठारह यहां पर चार बार कटेगा तो फोर डी, यहां तीन बार कटेगा तो थ्री डी, दोनों को जोड़ने पर कितना आता है, सेवन डी आता है, सेवन डी आता है, और सेवन डी का जो वैल्यू है कितना है, थ्री पॉइंट फाइव है, थ्री पॉइंट फाइव इसको दो बार काटेगा, दो इसको नौ बार काटेगा, मतलब डी का जो वैल्यू है वो है नाइन किलोमीटर, ठीक है। ये एक, एक तरीका है सॉल्व करने का। दूसरा तरीका क्या है भाई, तो दूसरा तरीका है एवरेज स्पीड का तरीका। एवरेज स्पीड आप लोग जानते हैं, एवरेज स्पीड के बारे में आप लोग ये जानते हैं कि जब डिस्टेंस सेम हो, अलग-अलग स्पीड से हम चल रहे हैं, वहां पर एवरेज स्पीड बराबर हार्मोनिक मीन होता है, इसी का आपको फायदा उठाना है, ठीक है।
तो एवरेज स्पीड से कैसे सॉल्व होगा इसके बारे में थोड़ा सा मैं डिस्कशन कर लेता हूं, थोड़ा सा और आसान है ये, ठीक। एवरेज स्पीड का मतलब क्या होता है पहले ये बताइए। एवरेज स्पीड का मतलब होता है टोटल डिस्टेंस, ठीक है, ये सारी चीज आपको लिखना नहीं है एग्जाम में, ये माइंड में होना चाहिए। Total distance divide by total time, यही होता है। तो अगर मुझे टोटल डिस्टेंस निकालने को कहा जाए, टोटल डिस्टेंस निकालने को कहा जाए तो ये हो जाएगा भाई स्पीड एवरेज मल्टीप्लाइड बाय जो टोटल टाइम लग रहा है, करेक्ट। तो ये टोटल टाइम जो है ये ट्रैवल टाइम है, मतलब साढ़े तीन घंटा। तो यहां से जाने का डिस्टेंस और वापस आने का डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस कितना हुआ तो टू डी हुआ, और टू डी बराबर है 3.5, यानी कि पहले तो स्पीड एवरेज स्पीड निकालेंगे तो two S one S two four point five into six divided by S one plus S two मतलब टेन पॉइंट फाइव, ये आपका एवरेज स्पीड है। Two S one S two into S one plus S two. जब डिस्टेंस इक्वल होता है तो हार्मोनिक मीन इसका एवरेज होता है, यही मैंने यहां पर लिखा है। मल्टीप्लाइड बाय टाइम कितना लगा तो साढ़े तीन घंटे लगे। सॉल्व कर लीजिए, ये चीज जो है माइंड में कैलकुलेट हो सकती है, इसके लिए आपको पेन भी चलाने की जरूरत नहीं है। 3.5 का तीन गुना तीन दो, तीन और दो जो है इसको छह को काट देगा, टू मल्टीप्लाइड बाय 4.5 जो है ये नाइन आ जाएगा। बिना पेन चलाए आप सवाल को सॉल्व कर सकते हैं माइंड में, अगर आपके पास ये चीजें जो है जो मैंने बताई, ये अगर आप अच्छे से थरो है इसमें बढ़िया से आपको पता है कि स्पीड एवरेज क्या होता है, तो इस क्वेश्चन को आप स्पीड एवरेज से तुरंत सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहां आ चुका है आपके स्क्रीन के ऊपर। देखिए यहां निकालना क्या, what is the combined spending through credit cards of bank A and bank C. देखिए यहां क्या दिया, pie chart shows the distribution of money spent by Aditya through credit cards of different banks A B C D E. The total money spent through the credit cards is rupees three lakh sixty thousand. देखिए आदित्य ने यहां पर तीन लाख साठ हजार रुपए स्पेंड किया है। अब एक बात आप खुद सोचिए, यहां जो सेंट्रल एंगल होता है 360 होता है, 360, 360 के आगे तीन जीरो लगाने पर तीन लाख साठ हजार बन गया। मतलब कि जो भी एंगल है, अगर एक डिग्री की आप बात करेंगे तो एक डिग्री का मतलब क्या होगा, एक डिग्री का मतलब हो जाएगा एक हजार रुपया, बराबर है। सवाल में क्या निकालना है हमें, सवाल में निकालना है कि बैंक ए और सी का कंबाइंड कितना टोटल स्पेंडिंग हुआ। तो आप खुद देखिए यहाँ ए कहां सी कहां, ए का मतलब 40 डिग्री, सी का मतलब 100 डिग्री। तो अगर यहाँ 40 है यहाँ 100 है तो टोटल 140 डिग्री हो तो हुआ, और एक डिग्री का वैल्यू एक हजार रुपए, क्योंकि 360 डिग्री का वैल्यू तीन सौ साठ हजार रुपया, तो 140 डिग्री का वैल्यू 140 और आगे तीन जीरोस लग जाएंगे। सी जो है सवाल का उत्तर। बताइए भाई, पेन चलाने वाला सवाल है क्या? नहीं है। तो इस तरीके के प्रश्न को जितने जल्दी आप सॉल्व करेंगे उतना ही जो डिफिकल्ट वाला क्वेश्चन देखा था हमने, उस तरीके के क्वेश्चन में आपके पास टाइम बचेगा। तो ये होनी चाहिए स्ट्रेटेजी आपके एग्जाम में। कुछ क्वेश्चन डिफिकल्ट आएंगे और उसके लिए आप तैयार रहिए, लेकिन उसको देखकर घबराना नहीं है, उसको छोड़ के आगे जाना है। इस तरीके के क्वेश्चन को पहले सॉल्व करना है, बाद में जब सेकेंड राउंड आप करेंगे उस वक्त आपको वो वाले questions को आपको टाइम देना है, ठीक। वहां गलती होने के चांसेस भी होती है, थोड़ा सोचना पड़ता है, थोड़ा टाइम देना पड़ता है ऐसे सवालों को, लेकिन ऐसे सवालों को आपको विद इन सेकेंड्स, ये वाला सवाल, ठीक है, ये वाला सवाल जो एवरेज स्पीड से हुआ ये भी बहुत जल्दी हो जाएगा। तो इस तरीके के प्रश्नों को पहले करिए।
बाद में आप उस तरीके के प्रश्न में जाइए जिसमें आपका जो है टाइम थोड़ा सा मांगता है और थोड़ा सा वहां पे कॉन्सेप्ट भी लग रहा है। चलिए इस सवाल को देखिए, क्या दिया है, merchant announces 25% discount on the price of shirt, if he has to have a total rebate of this much, then what is the, uh, and the price of each shirt is this much, how many shirt should he purchase? देखिए भाई, डिस्काउंट बराबर क्या होता है, डिस्काउंट बराबर होता है मार्क प्राइस का डिस्काउंट परसेंटेज, यही होता है। अब मार्क प्राइस जब ढाई सौ रुपया है तो इसका आप पच्चीस परसेंटेज जो है इतना आपको एक एक शर्ट में इतना डिस्काउंट मिलेगा। लेकिन ये बोल रहा है टोटल डिस्काउंट जो मिलना चाहिए, टोटल रिबेट कितने का मिलना चाहिए, आठ सौ पचहत्तर रुपए का। तो यहां पर मैं क्या करूंगा, ये तो एक शर्ट का डिस्काउंट है, multiplied by number of shirt बराबर एट सेवेंटी फाइव रुपया। क्लियर? अब यहां से आप एट सेवेंटी फाइव का वैल्यू निकालिए, उत्तर आ जाएगा। ठीक है, तो एक जीरो एक जीरो को यहां पर काट देगा, पच्चीस से अगर डायरेक्ट इसको काटे तीन बार सेवेंटी फाइव से कटेगा, उसके बाद आपका यहाँ वन ट्वेंटी फाइव आ रहा है तो पांच बार कटेगा। अगर एक पांच को यहां से काटे तो ये सात बार कट जाएगा, एक दो से पांच जो है इस दस को दो बार काटेगा, दो यहां पर गया तो एन का वैल्यू जो है फोर्टीन आएगा। ठीक है, मतलब फोर्टीन शर्ट्स को बेचने पर ही इतना वैल्यू मिलेगा। तो यहां पर जो कॉन्सेप्ट यूज हो रहा है, अगेन डिस्काउंट बराबर मार्क प्राइस का डिस्काउंट परसेंट होता है। ये चीजें हमने डिस्काउंट वाले वीडियो में, जो प्रॉफिट लॉस का तीसरा वीडियो था उसमें हमने डिस्कस किया है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगेन आसान क्वेश्चन आया हुआ देखने को मिला। Next question, perimeter and the area of a rectangular sheet is 42 and this much 108, uh, meter square, what is the length of diagonal? तो मैंने आपको मेंसुरेशन के वीडियो में बताया था कि प्रीलिम्स में आपका मेंसुरेशन का जो लेवल है वो बहुत आसान है, मेंस में जो मेंसुरेशन है वो बहुत डिफिकल्ट भी होता है। साथ में सबसे ज्यादा SSC CGL के मेंस में अगर कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो मेंसुरेशन का होता है। ठीक है, लगभग पंद्रह परसेंटेज वेटेज जो है वो आपका मेंसुरेशन का होता है मेंस में। लेकिन प्री के पर्सपेक्टिव से अगर हम इसको पढ़ेंगे तो एक ही सवाल आता है और फॉर्मूला बेस्ड आता है, जैसे आप देख पा रहे हैं आपकी स्क्रीन पर। ठीक, तो बताइए भाई पेरीमीटर क्या होता है रेक्टेंगल का? ये two into L plus B होता है और जिसका वैल्यू दिया आपको फोर्टी टू। एरिया क्या होता है? एल इंटू बी होता है, जिसका वैल्यू दिया एक सौ आठ। तो दो से अगर इसको कट करेंगे तो ये बन जाएगा कितना, तो ट्वेंटी वन बन जाएगा, करेक्ट। आपको किसका वैल्यू निकालना है? विकर्ण का वैल्यू। अब विकर्ण का फॉर्मूला आप लोग जानते हैं ना, L square plus B square का स्क्वायर रूट। तो अगर आपके पास एल प्लस बी है, आपके पास एल बी है, तो क्या आप L square plus B square निकाल सकते हैं? एल्जेब्रा का क्वेश्चन बन गया है। तो L square plus B square का वैल्यू क्या होता है? यह होता है इसका स्क्वायर यानी 21 का square minus of two into L B एक सौ आठ। ये हमने देखा है भली बाती, और ये एल्जेब्रा में आप जानते हैं एल प्लस बी का whole square minus of two L B करने पर आपका जो है L square plus B square आता है। तो बताइए कितना आ रहा है, फोर फोर्टी वन माइनस का दो सौ सोलह तो यहां पर बचेगा आपका 25, ठीक है, और यहां से आपका जो वैल्यू बच रहा है 225 बच रहा है। तो L square plus B square का जब स्क्वायर रूट निकालना है तो इसका स्क्वायर रूट का मतलब कितना, तो 15, 15, ठीक है, बच्चा बच्चा जानता है 15 का स्क्वायर ही 225 होता है, तो डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? इस तरीके से आपको सॉल्व करना है पेपर में, ठीक है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आसान आसान क्वेश्चन को पहले टारगेट करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला वैल्यू यहां पर दिया हुआ है, what number should be subtracted from इस संख्या to get is to get 2। तो देखिए यहां एक बड़ी सी संख्या आपको दी है, यहां से शुरू हुआ, यहां पर अंत हो रहा है। इस संख्या में क्या सब्ट्रैक्ट किया जाए कि आपको 2 मिल जाए। तो नॉर्मली तो आपको जो ट्रिग्नोमेट्री के सवाल होते थे उसमें आपको डायरेक्टली इस तरीके का वैल्यू देता था, लेकिन जानबूझ के थोड़ा सा आपको नया सवाल दिखे, थोड़ा सा आपको कंफ्यूज करे, थोड़ा सा आपका टाइम वेस्ट करे, इस तरीके से एग्जामिनर यहां पर सेट किया। तो ऐसे आपको रेडी रहना है, मेंटली भी रेडी रहना है, इस तरीके के प्रश्न को देखकर घबराना नहीं है। सिंपल ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूला के ऊपर बेस्ड को सवाल है। साइन 60 डिग्री का वैल्यू आप लेंगे या कॉस 30 डिग्री का वैल्यू लेंगे, दोनों रूट थ्री बाय टू होता है, यानी इसका वैल्यू भी रूट थ्री बाय टू, इसका वैल्यू भी रूट थ्री बाय टू, लेकिन ये रूट थ्री बाय टू के घात में क्या है, 4 है, मतलब इसका वैल्यू हो जाएगा थ्री इंटू थ्री, मतलब नाइन डिवाइडेड बाय सिक्सटीन। ऐसा यहां पर दो बार है, ये भी नाइन बाय सिक्सटीन है, ये भी नाइन बाय सिक्सटीन है, तो मैं इन दोनों को मल्टीप्लाइड बाय टू करके लिख सकता हूं, nine by sixteen multiplied by two, और बाहर 4 लगा हुआ है, मतलब यहां से लेकर यहां तक का वैल्यू, इस माइनस के पहले वाला वैल्यू है 4 मल्टीप्लाइड बाय नाइन बाय सिक्सटीन, और नाइन बाय सिक्सटीन दो बार है तो यहां पर 2 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। क्लियर है पहला स्टेप, ठीक है। तो इस तरीके से आपको माइंड में चीजों को कैलकुलेट करके उतना ही चीज लिखना है एग्जाम में जितना जरूरी है। आगे बढ़ते हैं, माइनस, इसका वैल्यू बताइए, tan 45 डिग्री 1 होता है, कॉट 30 डिग्री रूट थ्री होता है, इसका स्क्वायर करोगे तो माइनस थ्री आएगा, माइनस थ्री, ठीक। प्लस के आगे निकलते हैं तो यहाँ कॉस स्क्वायर 45 है, यहाँ कोसेक स्क्वायर 45 है, तो कॉस स्क्वायर 45 वन बाय रूट टू होता है, जिसका स्क्वायर करोगे तो वन बाय टू आ जाएगा, तो इस स्क्वायर रूट को हटा देते हैं। नेक्स्ट कोसेक स्क्वायर 45 तो रूट टू होता है, लेकिन रूट, रूट टू का स्क्वायर है तो यहाँ माइनस टू आ जाएगा। सेक स्क्वायर 60 डिग्री, सेक 60 का वैल्यू कितना होता है तो 2 होता है, इसका स्क्वायर करोगे तो प्लस का 4 आ जाएगा, ठीक है। आ गया वैल्यू पूरा का पूरा। अब थोड़ा सिंप्लीफिकेशन को लगा लेते हैं। यहां पर आप देखेंगे फोर टू सा एट होता है तो यहाँ 2 आ रहा है, ये नाइन बाय टू को इस वन बाय टू में जोड़ लेते हैं तो दस बाय टू आएगा, मतलब कि 5 आएगा, ठीक। इसके बाद अगर देखा जाए तो ये है माइनस ऑफ माइनस टू यानी प्लस टू, और ये वाला वैल्यू यहाँ माइनस टू बैठा हुआ है, एक प्लस का 4, तो प्लस टू माइनस टू कट गया, इसका वैल्यू कितना आ रहा है, 9 आ रहा है, मतलब ये पूरा का पूरा आपका 9 है। 2 प्राप्त करने के लिए इस संख्या में से क्या घटाया जाना चाहिए, तो पूछ क्या रहा है सवाल, इस 9 में से आप क्या घटाएंगे, x को घटाएंगे कि 2 आ जाए, तो आपका उत्तर होना चाहिए सर 7 होगा ना, 7 ही तो घटाने पर 2 आएगा, मतलब जो सी ऑप्शन है ये सवाल का सही उत्तर है। यहां तक क्लियर है? चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
What is the percentage of students who scored less than 50% marks? 50% से कम अंक प्राप्त करने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनकी संख्या आपको बतानी है। तो यहाँ पर दिया histogram show the marks of 40 students in a test with maximum marks as 30। तो यहाँ एक इंफॉर्मेशन जो दिया है, अधिकतम मार्क्स कितना है, 30। अगर अधिकतम मार्क्स 30 है तो यहाँ पर बोला जा रहा है 50% मार्क्स से कम कितने लोगों ने स्कोर किया। तो अधिकतम मार्क्स 30 का 50% कितना होगा, ये हो जाएगा 15 मार्क्स। अब आपको ग्राफ में देखना है 15 कहाँ है, तो 15 यहाँ, इस 15 के नीचे जितने लोग हैं उतने ही 50% होंगे। तो 2 प्लस 8 10 प्लस 7 17 लोग हैं। और टोटल कितने लोग हैं भाई, टोटल आपको 40 स्टूडेंट्स दिया है, तो 40 से इसको डिवाइड करना, मल्टीप्लाइड बाय 100, एक जीरो यहाँ से इस तरीके से कट जाएगा, 170 डिवाइडेड बाय 4 मतलब 42.5 परसेंटेज इतने बच्चे हैं यहाँ पर इसके नीचे। क्लियर है, यहाँ तक बातें समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है if the number 583P2310Q2 is divisible by 11 then what is the value of P into Q where P is greater than Q। देखिए नंबर सिस्टम के वीडियोस में जब मैंने आपको डिविजिबिलिटी रूल पढ़ाया था, वहाँ मैंने आपको बताया था कि नंबर सिस्टम में अगर कोई सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो वो क्या है, वो है डिविजिबिलिटी रूल। तीन प्रैक्टिस सेशंस मैंने आपके साथ डिस्कस किया है, तीनों के तीनों प्रैक्टिस सेशन में आप देखेंगे नंबर सिस्टम से क्या पूछा गया, डिविजिबिलिटी रूल पूछा गया, इसलिए डिविजिबिलिटी रूल इंपॉर्टेंट है। तो जहाँ पर मैंने कुछ बातें कही है वो मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के एनालिसिस के तहत ही सारी बातें कही है। अब यहाँ प्रैक्टिस सेशन में भी ये बात आपको समझ में आ रहा होगा कि नंबर सिस्टम में अगर कोई टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वो क्या है, डिविजिबिलिटी रूल है। ठीक है, चलिए आइए पढ़ते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर आपको बताना है कि ये अगर डिविजिबल बाय 11 है तो क्या वैल्यू है p इंटू क्यू। तो देखिए यहाँ p, सबसे पहले डिविजिबिलिटी ऑफ 11 क्या कहती है कि ऑल्टरनेट डिजिट्स का सम निकालिए और फिर उसका डिफरेंस लीजिए, तो आपका यहाँ पर 0 आना चाहिए या 11 का मल्टीपल आना चाहिए। तो पहले ये 5 प्लस 3 हो गया 8, 8 प्लस 2 हो गया 10, 10 प्लस 1 11, 11 प्लस क्यू, पहला जो सीरीज है 11 प्लस क्यू है। ठीक, दूसरे सीरीज की मैं बात करूँ तो है 8 प्लस 3 11 प्लस 2 13, तो यह है 13 प्लस पी। इन दोनों का जो डिफरेंस है ये या तो 0 होना चाहिए, ठीक, या तो फिर 11 का मल्टीपल होना चाहिए। तो पहले यहाँ पर है क्या वैल्यू वो समझ लेते हैं। अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो इसका डिफरेंस जो आएगा, अगर मैं इसको इस तरीके से माइनस करूँ तो यहाँ पर 2 प्लस पी आएगा, माइनस का क्यू आएगा। अगर मैं इसको इज इक्वल टू 0 करूँ तो इसका वैल्यू आ जाएगा p minus Q is equal to minus two. सवाल में दिया है कि p जो है ये तो q से बड़ा है ना, तो माइनस टू कैसे हो सकता है, मतलब यहाँ जो 0 आपने लिया ये गलत है। इसका मतलब इसके बाद अगला मल्टीपल 11 का 11 होता है तो 11 ले लेते हैं, तो p माइनस क्यू जो है इसका वैल्यू 9 है।
अब आप मुझे बताइए कि P और Q का वैल्यू क्या हो सकता है। देखिए जब भी किसी दो डिजिट्स का, दो सिंगल डिजिट्स का डिफरेंस 9 हो गया तो यहाँ एकमात्र संभव यही वैल्यू हो सकता है कि आप इसका वैल्यू 9 लें और इसका वैल्यू 0 लें, दूसरा कुछ संभव ही नहीं है क्योंकि सिंगल डिजिट्स हमारे पास 10 है, 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9, और सबसे बड़ी संख्या 9 और सबसे छोटी संख्या 0, इन दोनों का अंतर ही 9 होता है। तो यहां पर कुछ और संभव ही नहीं है सिवाय इसके कि P का वैल्यू 9 हो, Q का वैल्यू 0 हो। सवाल में आपसे P multiplied by Q पूछ रहा है तो 9 मल्टीप्लाइड बाय 0, 0 में कुछ भी मल्टीप्लाई करिए आंसर 0 आता है, ठीक। बी सवाल का सही उत्तर है, क्लियर। चलिए अब अलजेब्रा के ऊपर मैंने आपको फिर वहां भी बताया था x plus one by x वाला फॉर्मेट। देखिए पिछला वाला जो आपके साथ प्रैक्टिस सेशन डिस्कस किया उसमें अलजेब्रा के 3 क्वेश्चन में 2 सवाल x plus one by x वाला फॉर्मेट था, यहां फिर x plus one by x वाला फॉर्मेट है। तो देखिए यहां k square plus nine by k जो कि क्या है थ्री बाय के का होल स्क्वायर है, इसी का वैल्यू निकालना है। तो ये होता है भाई इसका स्क्वायर 5 स्क्वायर प्लस 2 होता है, लेकिन ये 2 तब तक होता था जब ए बी का वैल्यू मतलब k into three by k का वैल्यू 1 आ रहा था, लेकिन यहां अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई करें तो 3 आएगा, इसलिए यहां पर आपको 3 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा 25 plus six is equal to thirty one. तो इस तरीके के फॉर्मेट के ऊपर भी मैंने क्वेश्चन कराया है जहां A B equal to 1 नहीं होता है, वहां पे आपको 2 वाले फैक्टर में या जब क्यूब हो रहा है तो 3 वाले फैक्टर में उस चीज को मल्टीप्लाई करना पड़ता है। तो यहां पर जो वैल्यू आएगा ए जो है सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर। चलिए next question, A can do a piece of work in seven and half hours, B can do the piece of work in ten and half hours. If they work together for 3.5 hours, what is the part, part of work which is left out? तो सिंपल फ्रैक्शन अप्रोच, इस तरीके का प्रश्न में मैं, मैंने आपको इसके कहीं आगे नेक्स्ट लेवल तक मैंने कराया है। तो ये तो उसका केवल पार्शियल फॉर्मेट है। अगर ए साढ़े सात घंटे में किसी काम को करता है तो साढ़े पांच घंटे में साढ़े पांच घंटे डिवाइडेड बाय साढ़े सात घंटे, इतना काम ए करेगा। बी अगर साढ़े दस घंटे में किसी कार्य को करता है तो साढ़े दस घंटे यहां पर टोटल कार्य है और 3.5 आवर्स इतना कार्य जो है वो बी करेगा। इतना काम हो चुका है, इतना काम हो चुका है तो एक में से घटा देंगे तो कितना फ्रैक्शन बचा है ये समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए सॉल्व करिए इसको। अगर इसे हम काटें 5 से तो ऊपर आ जाएगा 7, ठीक, और नीचे आ जाएगा 15। अगर 3.5 है तो 3.5 जो है इस साढ़े दस को 3 बार काटता है तो वन बाय थ्री आएगा। एलसीएम हो गया 15, ये बन जाएगा 7 प्लस यहां पर आ जाएगा 5, मतलब कितना, तो बारह बटे पंद्रह कार्य जो है पूरा हो चुका है। अगर इसको 3 से काटे तो फोर बाय फाइव होगा, ये तो टोटल काम है, इतना हो गया। तो जो लेफ्ट आउट काम है ये है one minus four by five, जो कि हो जाएगा वन बाय फाइव, ठीक है, वन बाय फाइव यानी कि जो है ए सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन एक आता है आपके एग्जाम में, और जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ सिंप्लीफिकेशन के ऊपर आधारित प्रश्न है। तो यहाँ पर एक न्यूमरेटर अलग है, डिनोमिनेटर अलग है, तो दोनों सॉल्व होंगे। तो पहले देख लेते हैं किसको, अगर न्यूमरेटर सॉल्व करें तो आप जानते हैं ऑफ सबसे पहले होता है, तो सेवन ऑफ इतना, मतलब ऑफ इसको काटेगा आठ बार, तो ये थर्टी टू हो गया बीच का वैल्यू, माइनस ट्वेल्व और यहाँ ट्वेल्व पॉइंट फाइव, तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव से इसको माइनस करोगे तो पॉइंट फाइव बचेगा, मतलब ऊपर न्यूमरेटर में जो वैल्यू है वो क्या है, तो थर्टी टू पॉइंट फाइव। डिनोमिनेटर की बात करते हैं तो यहाँ डिवीजन पहले होगा, तो ये डिवीजन को अगर आप देखें तो ये नौ टाइम्स जाएगा, नौ मल्टीप्लाइड बाय फोर पॉइंट फाइव है, तो फोर पॉइंट फाइव का मतलब क्या होता है, फोर पॉइंट फाइव का मतलब नौ बटा दो होता है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ एटी वन डिवाइडेड बाय टू, ठीक। इस तरीके से यहाँ पहले वाले ब्रैकेट का वैल्यू लिख लेते हैं। सेकेंड वाले ब्रैकेट में आते हैं तो माइनस है, इसका वैल्यू हो जाएगा सिक्सटी थ्री प्लस वन यानी सिक्सटी फोर बाय थ्री। इसका अगर मल्टीप्लीकेशन करें तो यहाँ एलसीएम जो है आठ होगा, ये बन जाएगा दो प्लस एक मतलब तीन, तीन और तीन कट गया, आठ से कटेगा आठ बार, ठीक है। तो देखिए भाई थर्टी टू पॉइंट फाइव ठीक था, नीचे यहाँ एलसीएम टू आएगा, ये बन जाएगा एटी वन माइनस का सिक्सटीन, और ये जो दो नीचे है इस दो को हम ऊपर ले जा सकते हैं तो मल्टीप्लीकेशन में टू से मल्टीप्लाई होगा। टू से मल्टीप्लाई करने पर ये जो बन जाएगा सिक्सटी फाइव, और नीचे भी अगर आप देखें तो वैल्यू सिक्सटी फाइव ही आ रहा है, दोनों कट गया, वन आएगा आंसर, ठीक है। ए जो सवाल का सही उत्तर है। तो सिंप्लीफिकेशन के ऊपर प्रश्न है ये, ठीक है। एक सवाल आपका सिंप्लीफिकेशन का जरूर आता है, तो वी बॉडमास के रूल्स के तहत आप इसको सॉल्व करेंगे, कभी भी कोई गलती नहीं होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर, ठीक है। रेशियो के ऊपर आधारित प्रश्न है ये, रेशियो के ऊपर क्या दिया है फटाफट समझ लेते हैं। Given pie chart shows the distribution of graduate and post graduate levels in five distant different institute P Q R S T in a town. Study the pie chart and the question that follows. दिए गए पाई चार्ट में दिया गया शहर के पांच विभिन्न स्थानों पर, ठीक है, पी क्यू आर एस टी में स्नातक और स्नातकोत्तर जो स्तर है इस पर छात्रों का जो बंटन है वो दिया हुआ है। अब पाई चार्ट में आप इसका अध्ययन कर, करना है, बताना है। देखिए अगर आप यहाँ इस पाई चार्ट को थोड़ा गौर से देखें तो दो पाई चार्ट यहाँ पर बना हुआ है, ठीक। यहाँ पर दिया है फिगर वन और यहाँ दिया हुआ है फिगर टू। फिगर वन के बारे में यहाँ दिया हुआ है और फिगर टू के बारे में यहाँ दिया। तो फिगर वन में आप देखेंगे तो ग्रेजुएट लेवल के जो बच्चे हैं, यहाँ पर क्या है भाई, तो ग्रेजुएट लेवल के जो बच्चे हैं वो है स्नातक स्तरीय बच्चे, ये पोस्ट ग्रेजुएट है, मतलब कि स्नातकोत्तर स्तर के जो बच्चे हैं वो यहाँ पर दिए हुए हैं। तो यहाँ पर अगर आप गौर से देखें तो संख्या जो है वो इंपॉर्टेंट है, बाकी कुछ यहाँ ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रखती। ये संख्या जो है इंपॉर्टेंट है कि इसका जो टोटल वैल्यू है वो है बारह हजार चार सौ, इसका जो टोटल वैल्यू है यह आठ हजार। देखिए इतने बड़े बड़े questions दिया तो थोड़ा सा आपका जो है रीडिंग स्पीड जो है वो फास्ट होना चाहिए।
डीआई का एकमात्र प्रश्न के लिए इतना बड़ा डेटा आपको दिया है। डिफिकल्ट नहीं है, बिल्कुल भी सवाल डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन आपका रीडिंग स्पीड और सवाल को समझने का जो समय है वही आपका समय डिसाइड करेगा कि कितने जल्दी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। Ratio of the number of students in graduate level for institute PAS together and post graduate level for PS together, मतलब बस यहां PS का आपको ध्यान देना है कि यहां कितने हैं और यहां कितने, उसका रेशियो आपको निकालना है। तो सबसे पहली बात, यहां पर 1240 बच्चे हैं, यहां 8000 बच्चे हैं, तो इसको 80 और दो जीरोस को हटा के पहले इतना लिख लेते हैं। अनुपात की हम बात कर रहे हैं, P plus S की बात करें तो यहाँ P plus S 25 plus 20 कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे सर 45। और यहाँ P plus S की बात करें तो P यहाँ 36 है और ये 18 है, 18 प्लस 36 करोगे तो 9 और 9 54 आ जाएगा, ठीक है। अब इसको कट कर लेते हैं, कैंसिल करने पर आपका उत्तर तुरंत आ जाएगा, ठीक। तो 9 से काटू तो 5 बार कटेगा, 9 से काटू तो 6 बार कटेगा, 4 से काटू तो ये 20 बार कटेगा, 4 से इसको काटू तो 31 टाइम्स कटेगा, 5 से अगर इसको काटा जाए तो 4 बार कटेगा, तो ये बन गया thirty one is to twenty four. इकतीस अनुपात चौबीस जो है सवाल का सही उत्तर है, इकतीस अनुपात चौबीस, मतलब कि बी डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहां दिया हुआ है, ठीक, बहुत ही सिंपल सा सवाल है। और ट्रायंगल के पहले वीडियो में या लाइंस एंगल्स के जो पहला जो वीडियो मैंने आपको बताया था उसी अगर वीडियो को आप देख लें तो ये वाला क्वेश्चन आपसे डेफिनेटली बनेगा। ज्योमेट्री के पहले वीडियो में जो मैंने बताया उस बात से ही आपका सवाल बन जाएगा। दिया गया है बीसी ट्रायंगल का एबीसी जो है इसको एक्सटेंड किया जाता है पॉइंट डी तक, तो मतलब एबीसी एक ट्रायंगल है, इसमें बीसी को बढ़ाया जाता है डी तक, तो ए बी सी इसको बढ़ाया गया डी तक, एसीडी का जो वैल्यू है ये बन गया 117 डिग्री। और यहां पर दिया है कि एंगल एबीसी जो है ये बराबर है पांच बटे आठ किसका, एंगल बीएसी का, तो एंगल बीएसी को मैं नीचे ले आता हूं। ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि एबीसी का वैल्यू अगर मैं 5 थीटा लूं और बीएसी का वैल्यू जो है ये 8 थीटा हो जाएगा फिर, क्योंकि ये अनुपात ही तो है पांच अनुपात आठ, तो एबीसी को अगर 5 लोगे तो बीएसी जो है 8 थीटा हो जाएगा। इस डायग्राम को देखकर क्या याद आ रहा है, ज्योमेट्री का पहले वीडियो में हमने देखा है कि exterior angle opposite interior angle के सम के बराबर होता है, तो एक्सटीरियर एंगल 117, इसके ऑपोजिट में मतलब सी को छोड़ के बाकी दोनों का जो सम है ये बन गया 13 थीटा बराबर 117 डिग्री। तो थीटा बराबर क्या होगा, 117 डिवाइडेड बाय 13 मतलब कि 9 डिग्री। अगर थीटा 9 डिग्री है, एबीसी का माप आपसे पूछा जा रहा है तो एबीसी 5 थीटा होता है।
तो नाइन मल्टीप्लाइड बाय फाइव कितना हो गया, 45 डिग्री। तो यही सवाल का सही उत्तर होगा, बी जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। 28 क्वेश्चन यहां पर दिया है, a circle touches all the four sides of the quadrilateral PQRS, PQ का वैल्यू 11, QR का वैल्यू 12, PS का वैल्यू 8, तो RS का वैल्यू क्या है? देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन है और इसको मैंने आपको पिछले वाले प्रैक्टिस सेशन में भी देखा था कि इसी जो क्वेश्चन पे, पर आधारित सवाल दिया गया था। कोई वृत्त जो है चतुर्भुज की चार भुजाओं को टच करती है, तो चार भुजा इस तरीके से पी क्यू आर एस, ठीक, सभी चारों भुजाओं को स्पर्श करती है। पी क्यू का मान 11, क्यू आर का मान है 12, पी एस, पी क्यू का वैल्यू दिया है 11, क्यू आर का वैल्यू दिया है 12 और पी एस का वैल्यू दिया है, पी एस मतलब ये वाला वैल्यू, इसका वैल्यू 8 है और आपको आर एस का वैल्यू पूछ रहा है। तो मैंने आपको कई बार बताया है आपको क्या करना है, एस आर का वैल्यू अगर पूछा इन दोनों को जोड़ के इसको घटा देना, आठ प्लस बारह माइनस ग्यारह, माइनस ग्यारह मतलब कितना, तो ये हो जाएगा भाई बीस माइनस ग्यारह मतलब नौ, ठीक। तो ज्यादा इसमें पेन चलाने की आवश्यकता नहीं है, आप माइंड में इस चीज को कैलकुलेट कर सकते हैं। डायग्राम बनाइए तुरंत, आठ प्लस बारह बीस हो गया, माइनस का ग्यारह करेंगे तो नौ आ जाएगा इसका उत्तर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर दिया हुआ है, x cube plus y cube बराबर है 468, एक्स प्लस वाई बराबर है 12, तो एक्स की घात चार प्लस वाई की घात चार का वैल्यू क्या होगा। देखिए कुछ लोग ऐसे होते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि वो पेन चलाने के पहले थोड़ा सा दिमाग को जो है जोर देते हैं और सोचने की कोशिश करते हैं कि यहां एक्स और वाई का क्या वैल्यू डालें। देखिए ये क्यूब में चल रहा है वैल्यू, अब यहां पर आप बहुत ज्यादा आगे नहीं जा सकते, ठीक है, क्योंकि अगर आप यहां पर आगे जाओगे, जैसे 8 का क्यूब भी अगर आप ले लो तो ये 512 होता है, आगे चला गया, तो थोड़ा सा बैक कैलकुलेट करिए, 8 से पीछे आइए। 7 के क्यूब की अगर बात करते हैं तो 7 क्यूब कितना होता है, 343 होता है। अगर मैं x को 7 लूंगा तो जाहिर सी बात है y जो है ये 5 हो जाएगा और 5 का क्यूब होता है 125, क्योंकि x प्लस वाई 12 ये भी तो दिया है ना, तो x अगर 7 का क्यूब है तो y को 5 का क्यूब होना पड़ेगा, दोनों को जोड़ लिए 8 आ रहा है, यहां पर 6 आ रहा है, 468 आ रहा है, सवाल सॉल्व हो गया। X का वैल्यू 7 है, y का वैल्यू क्या है, 5 है, x का वैल्यू 7 है, y का वैल्यू 5 है। तो थोड़ा सा आप यहां पर सोचिए, डायरेक्टली पेन चलाकर अगर आप फटाफट कैलकुलेशन करने जाएंगे, एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज लगाएंगे, तो मैं ये कहता हूं कि आप 10 सेकंड 15 सेकंड तक सोचिए और माइंड को वर्क करने की कोशिश करिए। माइंड को जितना ज्यादा आप वर्क करवाएंगे उतना ही ज्यादा जो है आपका टाइम कम होगा, ठीक है, उतना ही पेन कम चलेगा, टाइम कम होगा और आपको जो है ज्यादा सवाल, जैसे जो एक्चुअल सवाल जहां पे पेन चलाना है, जहां सोचना है, वहां पर आपको टाइम बचेगा। ऐसे इसी तरीके से आपको टाइम मैनेज करना है। अब सवाल में क्या पूछ रहा है, 7 के घात 4 प्लस 4 की घात, अ, 5 के घात 4 का वैल्यू, तो 5 के घात 4 मतलब 25 का स्क्वायर 625 होता है।
और सात की घात चार मतलब 49 का स्क्वायर, 49 का स्क्वायर क्या होगा, 50 में एक कम है तो 25 में एक कम करना 24, और एक का स्क्वायर जो कि जीरो वन, ठीक है। पहले ही पहले वीडियो में हमने ये सारी ट्रिक सीखी है, 49 का स्क्वायर कैसे निकालना है, ठीक है। तो आप ओरली मौखिक रूप से इसको कर सकते हैं, ठीक है। पहले ही वीडियो कैलकुलेशन tricks में मैंने ये सारी बातें बताई है। 3026 यानी कि ए जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर? चलिए, in an examination of 180 marks the subject 75 marks are allocated for theory. तो थ्योरी में कितना है, 75 मार्क्स है। थ्योरी की बात करें तो 75 मार्क्स एलोकेटेड है। और वीना ने क्या किया, 60% मार्क्स लाया है, 60% मार्क्स लाया है थ्योरी में। अब what percent marks should she score, ठीक है, in the project to achieve overall of 62%। मतलब जो प्रोजेक्ट है यानी प्रैक्टिकल जो है इसमें कितना आना चाहिए कि ओवरऑल जो आए वो कितना है, 62% आए, ठीक। मतलब देखिए आप समझिएगा कि अगर थ्योरी में 75% मार्क्स है तो प्रैक्टिकल का जो टोटल वेटेज होगा वो 25% का होगा। और ये जो परसेंटेज मार्क्स मिला ये एवरेज के जैसा काम करता है। मतलब ये आपके एलिगेशन का सवाल है, डायरेक्टली आप एलिगेशन से सॉल्व करिए इसको, ठीक है। अगर मैं इसका रेशियो ले लूं तो तीन अनुपात एक होगा, होगा कि नहीं होगा? तो अगर मैं यहां पर प्रैक्टिकल की बात करूं, थ्योरी की बात करूं, थ्योरी में मिला 60%, ओवरऑल जो मिलना है वो कितना मिलना है, 62 मिलना है। इसका वैल्यू आपसे पूछा जा रहा है। तो एक बात तो समझ में आ गई कि एक अनुपात तीन में है, एक अनुपात तीन में। तो अगर इन दोनों का डिफरेंस मैं लूं तो यहां पर 62 माइनस 60 करोगे तो 2 आएगा। एक का वैल्यू 2 है, मतलब एक का दुगना हुआ तो तीन का भी दुगना होगा 6। दूसरी बात आप ये जानते हैं तो ये ओवरऑल एवरेज जो होता है ये हमेशा दोनों के बीच में होता है। तो 62 इससे बड़ा हो गया तो इससे छोटा होना पड़ेगा। मतलब यहां वाला जो वैल्यू आएगा प्रैक्टिकल में जितना परसेंट मार्क्स मिलेगा वो 62 से ज्यादा होना चाहिए। कितना ज्यादा, तो यहाँ डिफरेंस आपको दिया है ना, तो इसमें जोड़ दीजिए तो वही आपका डिफरेंस बन जाएगा, यानी 68 जो है इसका परसेंटेज वैल्यू बन जाएगा। तो डी जो है सवाल का सही उत्तर है। अगर आप इसको डिविएशन से सॉल्व करना चाहें तो डिविएशन से और भी बेहतर तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि देखिए यहां पर जो कम हुआ दो कम हुआ, दो कम तीन लोगों में हुआ, मतलब माइनस छह का लॉस हो रहा है। कहने का मतलब ये, अगर पूरे के पूरे में 62% मार्क्स मिल रहा है तो ऐसा होना चाहिए था कि प्रैक्टिकल में भी 62 मार्क्स, थ्योरी में भी 62 मार्क्स। लेकिन क्या हुआ, थ्योरी में दो नंबर कम आए और थ्योरी का वेटेज तीन का है, तो तीन इंटू दो यानी छह परसेंट यहां कम हो गया। तो इस छह परसेंटेज को यहां पर फायदा होगा, यानी यहां बढ़ेगा। और ये छह परसेंट कितने में बंटने वाला है, तो एक में बंटने वाला है, तो पूरा का पूरा 62 में प्लस सिक्स कर दोगे तो ये हो जाएगा 68। ये हो गया भाई डिविएशन से, डिविएशन से और तेजी से आप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
PQR जो है सर्कल के सरकमफ्रेंस पे इस प्रकार है कि QR डायमीटर है, तो एक सर्कल दिया हुआ है, इसका सेंटर है, ठीक है, QR डायमीटर है तो इसका सेंटर यहां कहीं पे लाई करेगा। PQ बराबर PR दिया हुआ है, ठीक है, और PQR तीनों के तीनों अगर दिया हुआ है कि PQR तीनों के तीनों सरकमफ्रेंस पर लाई करते हैं, QR डायमीटर है, तो यहां पर P को जाहिर सी बात है एकदम सेंटर पर ही होना पड़ेगा, सच दैट यहां एक 90 डिग्री का एंगल बने, सिमेट्रिक फिगर बनेगा ना। डायमीटर है और डायमीटर के एक्सट्रीमिटीज से आप दो पॉइंट ऐसे ले रहे हैं जो कि बराबर बराबर है, तो सिमेट्रिक फिगर बन गया, आइसोसेलेस ट्रायंगल बन गया, मतलब ये एंगल ये एंगल बराबर होगा। और साथ में आप जानते हैं कि यहां पर हमेशा डायमीटर पर 90 डिग्री बनता है, मतलब ये 45 ये 45, और यहां से जो क्योंकि ये सेंटर है, ठीक है, इसके सेंटर पर जाकर आप जोड़ रहे हैं तो सारी चीजें कॉन्ग्रुएंट हो गई, तो ये भी 90 डिग्री ये भी 90 डिग्री परपेंडिकुलर भी होगा ये, ठीक। अब आपसे PQ का वैल्यू पूछ रहा है, PQ का मतलब ये, आप खुद देखिए, अगर मैं इस ट्रायंगल POQ की बात करूं, POQ क्या है, आइसोसेलेस है और राइट है। आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल में जो साइड्स होते हैं उसका अनुपात जो होता है एक अनुपात एक अनुपात रूट टू होता है, जिसमें से OQ और OP दोनों के दोनों त्रिज्या है, रेडियस है, तो ये भी सात होगा, इसका वैल्यू भी सात होगा, तो इसका जो PQ का वैल्यू है ये हो जाएगा सात रूट टू, ठीक है, सेवन रूट टू। बहुत ही आसान सवाल है, चलिए विद इन सेकेंड्स आप इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहां पर आपको कॉस थीटा का वैल्यू निकालना है। अब फिर से आप सोचना कि यहां रूट थ्री दिया है ना, तो रूट थ्री अगर मतलब कि अगर रूट थ्री वैल्यू है और यहां पर रैशनल नंबर है, तो आप हमेशा theta is equal to thirty degree sixty degree में चेक जरूर करिए, और चेक करने के पहले डायरेक्टली वही वैल्यू चूज करिए जो यहां पर आंसर देने में सक्षम हो, ठीक है। तो अगर सपोज करिए कि मैं यहां पर देखूं कि इसका वैल्यू अगर मैं रूट थ्री बनाने की कोशिश करूं तो ये रूट थ्री तो कट जाएगा, लेकिन यहां एक्स्ट्रा रूट थ्री बनेगा, तो ये कटने के चांसेस कम है। तो मैं इसको रैशनल कर देता हूं, इसको इरेशनल कर लेता हूं, ठीक है। तो ये रैशनल कहां पे होता है, जब थीटा इज इक्वल टू साठ डिग्री हो। थीटा इज इक्वल टू साठ में सेक थीटा जो होता है ये टू होता है, टैन थीटा जो होता है ये रूट थ्री होता है। तो एक बार चेक कर लेते हैं, यहां टू डालोगे तो सिक्स रूट थ्री होगा, यहां रूट थ्री डालोगे तो प्लस का फोर रूट थ्री होगा, यहां अगर डालोगे रूट थ्री तो थ्री रूट थ्री होगा, यहां अगर टू डालोगे तो टू रूट थ्री होगा। मतलब दोनों को जोड़ने पर बन रहा है दस root three divided by five root three, और इसको काट लिया जाए तो वैल्यू कितना आ रहा है, टू आ रहा है, और यहां पर भी टू है, मतलब थीटा इज इक्वल टू साठ डिग्री सेटिस्फैक्टरी है, मतलब सेटिस्फाई हो रहा है। वैल्यू किसका निकालना है, कॉस थीटा का निकालना है। तो कॉस सिक्सटी डिग्री का वैल्यू आपसे पूछ रहा है, कॉस सिक्सटी डिग्री कितना होता है, आप कहेंगे सर ये तो वन बाय टू होता है, मतलब डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए एक आखिरी सवाल, कंपाउंड इंटरेस्ट सिंपल इंटरेस्ट से एक सवाल आता है, ये मैंने आपको बताया है। और यहां पर भी अगर आप देखेंगे तो एक सवाल आपके स्क्रीन पर दिया है, ब्याज की गणना वार्षिक चक्रवृद्धि आधार पर करते हुए जब कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेशित की जाती है तो यह राशि जो है दो वर्ष में इतना और तीन वर्ष में इतना हो जाती है, धनराशि ज्ञात करें। अब देखिए यहां पर आप तरीके तो बहुत सारे हैं, लेकिन कौन सा बेस्ट तरीका आप लगा सकते हैं, तो वो होगा ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन वाला तरीका यानी रेशियो वाला तरीका। तो अमाउंट जब यहां पर आपके पास दिया हुआ है दूसरे वर्ष का, ठीक है, अमाउंट जो है दूसरे वर्ष का और अमाउंट है तीसरे वर्ष का, आप पहले क्या करेंगे, इसका रेशियो निकाल लेते हैं। तो two eight two two four अनुपात में यहां पर two nine six three five point two है, पॉइंट टू है। तो मैं इस डेसिमल को हटाकर दोनों तरफ दस से गुणा कर लेता हूं, तो यहां पर जीरो एक्स्ट्रा आ जाएगा, ठीक है, अनुपात में आ गया। चलिए अगर इसको चार से काटा जाए तो चार से यहां पर सात बार जा रहा है, जीरो टाइम जाएगा ये, ठीक, फिर पांच बार जाएगा, फिर सिक्स टाइम जाएगा, जीरो आएगा, ठीक है। इसको अगर सात से काटे, चा, चार से काटे तो सात बार जाएगा, सोलह आ रहा है तो चार, फिर जीरो बार जाएगा, फिर थर्टी फाइव है तो आठ बार, फिर थर्टी टू है तो आठ बार जाएगा, ठीक है, ये आ गया वैल्यू। अब सेवन जीरो फाइव सिक्स देखते साथ दिमाग में क्लिक करना चाहिए कि एटी फोर का जो स्क्वायर है वो इतना होता है, क्योंकि लास्ट में फिफ्टी सिक्स है ना, फिफ्टी सिक्स कब आता है, जब सोलह का स्क्वायर हो, सोलह का स्क्वायर क्या होता है, टू फिफ्टी सिक्स होता है, और सौ में अगर सोलह कम करोगे तो एटी फोर आएगा। इसमें अगर आप स्क्वायर करें तो एटी फोर माइनस सिक्सटीन होता है जो कि सिक्सटी एट होता है, और टू फिफ्टी सिक्स जोड़ोगे तो टू सिक्सटी एट पर जुड़ेगा तो सत्तर और यहाँ छप्पन आएगा। देखते साथ समझ में आ रहा है ना कि 84 का स्क्वायर है। अब इसी में 84 में जो फैक्टर्स है उससे आप काटना चालू करिए। जैसे 84 में सात आता है तो सात से काटते हैं, साठ से काटोगे तो दस आ गया, फिर जीरो एट आ गया और एक जीरो आ गया, ठीक। इसको अगर सात से काटोगे तो दस, चालीस आ रहा है पांच बार, फिफ्टी एट आ रहा है तो आठ बार, ट्वेंटी एट आ रहा है तो चार बार। एक बार और इसको सात से काटते हैं तो एक बार कटेगा सात से, फिर तीन आ रहा है आगे तो तीस यानी कि चार बार, फिर ट्वेंटी एट फोर टाइम्स जीरो। इसको अगर सात से काटते हैं पंद्रह बार जाएगा, एक बारह, ठीक है, तो वन फाइव वन टू आ रहा है। अब देखिए बारह से इसको काटते हैं, बारह से काटोगे तो ये तो बन गया एक सौ बीस, ठीक है, कितना था यहाँ पर वन फोर फोर जीरो। इसको अगर बारह से काटोगे तो एक सौ बीस आएगा। इसको अगर बारह से काटा जाए तो एक बार बारह, फिर थर्टी वन आ रहा है तो दो बार चौबीस, फिर सेवेंटी टू आ रहा है तो सिक्स टाइम जाएगा। अब अगर इसको आप काटेंगे छह से तो ये बीस है और ये इक्कीस है, ट्वेंटी वन है। मतलब कि ये समझ में आता है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो कितना है, पांच परसेंटेज है। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो पांच परसेंटेज है। इससे ये समझ में आता है रेट ऑफ इंटरेस्ट पांच परसेंटेज है, ठीक। अब यहां से आप चीजों को समझिएगा कि रेट ऑफ इंटरेस्ट मतलब कि एक साल में principal ratio amount one is to amount two, इसकी मैं बात करूं तो बीस अनुपात इस इक्कीस इसका भी होगा, बीस अनुपात इक्कीस इसका भी होगा। तो अगर आपको इन दोनों का अनुपात चाहिए पहले आखिरी का, तो इसका रेशियो क्या होता है, principal is to amount two का रेशियो क्या होगा, तो इसका रेशियो हो जाएगा four hundred is to four forty one, और इस 441 का वैल्यू सवाल में दिया हुआ है जो कि है two eight two two four, two eight two two four, ठीक है। और आपको 400 का वैल्यू निकालना है, तो इसका वैल्यू हो जाएगा two eight two two four divided by four forty one multiplied by four hundred, ठीक है। चलिए सॉल्व करिए, 7 से अगर काटा जाए तो एक्चुअली ये है क्या, twenty one into twenty one है, तो 21 अलग कर लेते हैं। 21 का अगर इसको 7 से काटा जाए तो 3 यहाँ पे आएगा, ठीक है। या पहले आप इसको 9 से भी काटेंगे तो बेहतर होगा, 9 से काट लेते हैं डायरेक्ट, क्योंकि ऊपर वाला वैल्यू भी 9 से कट रहा है, ठीक है। तो 9 से काट लेते हैं इसको, तो 9 से ये कटेगा 4 बार और 9 टाइम्स, 49 टाइम्स। इसको 9 से काटोगे तो 3 टाइम्स आएगा, ठीक है। फिर 1 आ रहा है तो अगेन 1 टाइम्स, 32 आ रहा है तो 3 टाइम्स 27, फिर 54 आ रहा है तो 6 टाइम्स आएगा, ठीक है। 7 से काटोगे 7 बार जाएगा, ये जाएगा 4 बार 28 से, 28 के बाद 33 तो 4 बार फिर से, फिर 56 तो यहाँ पर 8 टाइम्स आ रहा है। एक बार और 7 से काट लेते हैं तो 60 से काटने पर यहाँ पर 6 टाइम जाएगा, 42 से फिर 4 आ रहा है, ठीक है। 64 टू ज़ा 128 इंटू 2 करोगे तो 256 होता है, two five six double zero जो है सवाल का सही उत्तर है। तो अब मैं इस वीडियो को यहाँ पर रोकता हूं। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया है तो यहाँ पर वीडियो जो है इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपके लाइक और सब्सक्राइब से हमारा मोटिवेशन हाई रहता है कि फ्री ऑफ कॉस्ट जो कंटेंट चल रहा है उसको हम और बेहतर आपको दें, ठीक है। प्रैक्टिस सेशन की अगर मैं बात करूं तो 2 प्रैक्टिस सेशन पिछले वीक में आपको दिया गया था maths का, इस वीक में भी 2 प्रैक्टिस सेशन maths के आएंगे। और जैसे कि मैंने आपको बताया है कि इस तरीके से हमने डिजाइन किया है कि cgl के 2 सेट आपको दे दिया गया है। यहां पर इस वक्त इस ही, इस वीक जो है यहां पर 2 प्रैक्टिस सेशंस आपके जो आएंगे वो CHSL के आएंगे। आने वाले वीक्स में हम आपको और कुछ प्रैक्टिस सेशन जो हमने खुद क्रिएट कराए हैं वो भी आपको दिया जाएगा। Thank you so much. आशा करता हूं कि आपका जो प्रैक्टिस है इन वीडियोस को देखने से थोड़ा सा इंप्रूव हो रहा होगा, क्योंकि आपका अप्रोच जो है क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। एग्जाम में अगर आप मॉक टेस्ट दे रहे हैं, कहीं भी किसी भी सोर्स से आप मॉक टेस्ट दे रहे हो, तो कैसे आपका जो है कॉन्फिडेंस लेवल बढ़े, कैसे टेस्ट को अप्रोच करना है, कैसे टाइम मैनेजमेंट करना है, ये सारी चीजें आप इस वीडियो से सीख रहे होंगे। चलिए, थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही।